मैं आज Congress और उनके जितने चेले चपाटे हैं, जितने उनके साथी दल हैं, उनको आज खुलेआम चुनौती देता हूं। अगर उनमें हिम्मत है तो वो खुल करके घोषणा करें। अगर उनमें हिम्मत है तो खुल करके घोषणा करें। Congress और उसके सारे साथी खुल करके घोषणा करें कि वो पाकिस्तान के हर नागरिक को भारत की नागरिकता देने के लिए तैयार है। कह दे जरा, देश उनका हिसाब चुकता कर देगा। इतना ही नहीं, अगर Congress में साहस है तो खुलकर यह भी घोषणा करे कि वो जम्मू कश्मीर और लद्दाख में फिर से आर्टिकल 370 को लागू करेंगे। कर बोलो जरा, हिम्मत है तो बोलो। मोदी ने हटाया है, आप वापस लाने का देश के सामने घोषणा करके दिखाओ। गुमराह कर रहे हो लोगों को। अरे Congress में हिम्मत है, Congress में हिम्मत है, अरे Congress के साथियों में हिम्मत है तो वो ये भी खुल करके घोषणा करे कि तीन तलाक के खिलाफ जो कानून बना है उसे वो रद्द कर देंगे। जरा हिम्मत के साथ बताओ। Congress इस चुनौती को स्वीकार करे, खुल करके ऐलान करे, वरना देश से झूठ बोलना, देश में भ्रम फैलाना, दूसरों को अपनी ढाल बनाकर ये गुरिल्ला राजनीति करना बंद कर दे।
एनआरसी है इस देश के नागरिकों का रजिस्टर बनाना। इस देश में कोई भी रह सकता है क्या? और आधार से तो जरा भी नहीं थे। आधार का एक अलग पर्पज है। नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स बनाना ही चाहिए और वो बनाने के पीछे किसी को भला क्यों अन्याय होगा, क्या डर है? और हो भी नहीं सकता क्योंकि इसके ऊपर कोर्ट है, कोर्ट में इसको चैलेंज होगा, कोर्ट में सुनवाई होगी, कैसे हो जाएगा? एक प्रक्रिया भी शुरू ही नहीं हुई है और आप इतना बवाल कर रहे हो। ये लाखों करोड़ों लोग जो अपना धर्म बचाने के लिए देश की शरण में आए हैं, नेहरू लियाकत अली पैक्ट के अनुसार इस देश का दायित्व है कि हम इसको करें। और ये नौबत ही न आती अगर Congress पार्टी के उस वक्त के नेता इस देश का विभाजन धर्म के आधार पर इसकी सहमति न देते। तो जब आपने विभाजन धर्म के आधार पर किया है और वहां से धार्मिक लघुमती जो है, धार्मिक माइनॉरिटी है, उनकी प्रताड़ना हो रही है अल्पसंख्यकों की, तो उनको नागरिकता नहीं देंगे, ये कहां जाएंगे?